हेलो फ्रेंड, मैं मोनिका और फ्रेंड आज मैं आपके लिए लाई हूँ बिल्कुल बेकरी स्टाइल में बनने वाले आटे के बिस्किट। आपने हमेशा मार्केट से बिस्किट ला के खाए होंगे जिनके ऊपर चीनी लगी रहती है, वो खाने में बहुत क्रिस्पी और क्रंची लगते हैं और आप सोचते होंगे ये कैसे बनते हैं। तो मैंने बेकरी स्टाइल में बिस्किट को सीखा है और मैं आज आपके साथ ये रेसिपी शेयर करना चाहती थी। और देखिए मेरे बगल के वीडियो में कितनी क्रंची और क्रिस्पी आवाज़ आ रही है, आ रही है ना फ्रेंड, एकदम क्रिस्पी क्रंची आवाज़। तो ये बिस्किट बनाना बहुत आसान है और इसे आप अगर एक बार बनाएंगे तो इसे आप महीनों तक स्टोर करके टाइट डब्बे में रख सकते हैं। और ये क्योंकि आटे से बने हैं तो बहुत हेल्दी है। तो चलिए आज मैं आपको बनाना बताती हूँ आटे के बिस्किट। आटे के बिस्किट बनाने के लिए हम एक बड़ा बड़ी सी परात ले लेंगे, क्योंकि आटा अगर हम बड़े बर्तन में लगाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। इसमें मैं डालूंगी आधा कप देसी घी। अब इसमें मैं डालूंगी एक बाउल चीनी। चीनी आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे साबुत चीनी ली है। चीनी और देसी घी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर। मैंने यहाँ पे बेकिंग पाउडर डाला है, बेकिंग सोडा नहीं। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। चीनी, घी और बेकिंग पाउडर डालने से इनका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आएगा और बहुत फ्लफी बनेंगे। अब हम इसे अच्छे से इस तरह से चीनी, घी और जो हमने बेकिंग पाउडर डाला है उसे हमें अच्छे से हाथों से मसलते हुए फेंटना है। इस तरह से हमें इसे हथेलियों से लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से फेंटना है, तभी जो हमारे बिस्किट है बिल्कुल बेकरी स्टाइल में बनेंगे फ्रेंड। और इसे मैं इसी तरह से तीन से चार मिनट तक हाथों से, हाथों की हथेलियों से फेंट लेते हैं। मैंने इसे तीन से चार मिनट तक फेंट लिया था। अब इसमें मैं डालूंगी एक कप सूजी। मैंने यहाँ पे बारीक वाली सूजी ली है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप आटा। जितना आटा उतनी ही सूजी डालेंगे तो जो बिस्किट जब हम बनाएंगे तो बहुत हेल्दी बनेंगे। और चीनी को हमने यहाँ पे पीसा नहीं है। जब आप बिस्किट बनाएंगे तो चीनी के उसमें दाने दिखेंगे और बिस्किट खाने में बहुत टेस्टी भी लगेंगे। और इन सभी चीज़ों को हम साफ़ हाथों से इसी तरह से अच्छे से मसल मसल के डो जैसा तैयार करेंगे। हमें एक बार इस तरह से सभी को मिला लेना है। देखिए एक मुट्ठी जैसी अगर इसमें बंध रही है, इसका मतलब कि हमारा इसमें घी का जो मोयन था बहुत अच्छा था। अब इसे हम एक गिलास में हमने यहाँ पे उबला हुआ ठंडा दूध लिया है, जिसे हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। एक साथ हमें पूरा दूध नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा दूध डालते हुए हमें इसका एक आटा जैसा डो सॉफ्ट तैयार करना है।
आप हाथों की हथेलियों से मलते हुए आटा गूँथिए, बहुत ही सॉफ्ट और अच्छा आटा गूँथ के तैयार होगा। और इस तरह से मुझे लगभग तीन से चार मिनट हो गए आटा गूँथते हुए। इसी तरह से मसल मसल के हमें आटा लगा के तैयार करना है। देखिए पूरे तीन से चार मिनट हमने आटा को मसल मसल के किया और आप देख सकते हैं परात में कहीं से भी आटा अब नहीं चिपका है। बहुत ही अच्छा हमारा यहाँ पे आटा गूँथ के तैयार हुआ है। देखिए फ्रेंड, आटा हमारा तैयार है और दूध भी इसमें लगभग तीन से चार बड़ी चम्मच बच गया है। बाकी का दूध हम रख देंगे और अब हम बिस्किट बना के तैयार करेंगे। एक मैं यहाँ पे लोई लूँगी, मैं यहाँ पे थोड़े मोटे बिस्किट बनाऊँगी क्योंकि जब इसे हम खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेंगे। इस तरह से राउंड करके हल्का सा मैंने इसे ओवल शेप दे दिया है। और हमारे घर में जो नूडल्स खाने वाले फोक होते हैं कांटे, उससे मैं इस तरह से इसमें डिज़ाइन दे दूँगी। आप इसमें कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं, जो डिज़ाइन आपको पसंद हो। मैं यहाँ पे फोक वाला डिज़ाइन दूँगी। एक बार और मैं आपको ये डिज़ाइन, मैंने यहाँ पे लोई ले ली, उसे थोड़ा सा ओवल शेप दिया है और अब इसे हम फॉक से एक बार डिज़ाइन कर देंगे। ओवल शेप बनाने के बाद में फोक को लेने के बाद इस तरह से हम इसे एक बार फोक को इस पर प्रेस करेंगे, जिससे बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बन जाएगी। और इस तरह से हम सभी आटे के बिस्किट बना के तैयार करेंगे। अगर आपको और कोई डिज़ाइन आती है तो आप अपनी पसंद से कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं। बेकिंग ट्रे पे हम घी से, देसी घी से बेकिंग ट्रे को ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप इस पे बटर पेपर बिछा के भी इस पे घी से ग्रीस कर सकते हैं, या आप डायरेक्ट भी घी से ट्रे को ग्रीस कर सकते हैं। और मैं पूरी ट्रे में अच्छे से देसी घी लगा दूंगी और इसमें हम अपने बिस्किट अच्छे से सारे बेक होने के लिए रख देंगे बना बना के। देखिए फ्रेंड, मैंने एक बिस्किट बनाया था, इसे मैं इस ट्रे में रख देती हूँ और थोड़ा सा गैप रख रख के हम सभी बिस्किटों को बना के रख देंगे। मैंने बेकिंग ट्रे में थोड़ा सा गैप रखा है क्योंकि बिस्किट जब बेक होंगे तो थोड़े से साइज़ में बड़े हो जाते हैं, इसीलिए इनमें थोड़ी सी हमें स्पेस रखनी चाहिए। अब हम OTG को गर्म होने के लिए रख देते हैं। सबसे पहले हम टेम्परेचर को कर देंगे 200 डिग्री सेंटीग्रेड पे और जो हमारा सेलेक्टर उसे हम टोस्ट पे रखेंगे और 10 मिनट के लिए हम OTG को प्री हीट होने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद मैं ट्रे में जिसमें हमने बिस्किट सजाए थे उसे हम बेक होने के लिए रख देंगे। ट्रे को हमें मिडल वाले रॉड में लगानी है, जिससे ऊपर और नीचे से इसे अच्छे से हीट मिले और हमारे बिस्किट बहुत अच्छे बेक होके तैयार हो।
अब इसे हम टाइमर फिर से एक बार सेट कर देते हैं। टाइमर सेट सबसे पहले हम टेम्परेचर करेंगे डेढ़ सौ डिग्री सेंटीग्रेड पे। सेलेक्ट हम इसे कर देंगे बेक पे, क्योंकि हम बिस्किट बेक कर रहे हैं। और टाइमर हम यहाँ पे कर देंगे 25 मिनट। 25 मिनट बाद हम बिस्किट देखेंगे, अगर हमारे बिस्किट कहीं नहीं थोड़े बने होंगे तो हम इसे और 10 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने 25 मिनट बाद बिस्किट संभाले थे तो जो बिस्किट थे वो थोड़े से लाइट थे, तो मैंने 10 मिनट के लिए टाइमर को और सेट कर दिया था और हमारे जो बिस्किट है वो अब पूरी तरह से अच्छे से बेक हो गए हैं। मैंने ट्रे को नीचे रख दिया है। अब इन बिस्किटों को हम ठंडा होने के बाद एक एक करके निकालेंगे। बिस्किट हमारे पूरी तरह से ठंडे हो गए हैं और आसानी से हमें ट्रेन से ट्रे से छुटा लेने। और देखिए मैं आपको इसे दिखाती हूँ पास से। जो हमने इसमें चीनी के दाने डाले थे वो पूरे दिख रहे हैं। बिस्किट हमारे बहुत अच्छे बेक हुए हैं और खाने में भी अगर आप इन्हें खाएंगे तो आपका बार बार खाने का मन करेगा। और क्योंकि ये आटे के हैं तो बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं आपके लिए, आपके बच्चों के लिए। तो आप इसी तरह से ये बिस्किट बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए। अंदर से भी देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाई, पूरी अच्छे से बेक हुए, कहीं से भी हमारा बिस्किट जो है कच्चा नहीं रहा है। और आपको मेरी बिस्किट की रेसिपी कैसे लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर।